हेलो दोस्तों, दोस्तों कैसे हो आप सब, आपका भाई हाजिर एनिव एकनसी के साथ, जैसा कि आपने थमनेल में देखा है कि आज की जो एकनसी आ रखिये वो आ रखिये, एंटीबीसी लिमिटेड की तरह से, नैशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड की तरह से, य सारे पॉइंट को हम डिसकस करेंगे, वीडियो को आखनी तक पूरा देखना बीना स्किप किये, एलिजिबिलिटी क्रैटियरे के बारे में वीडियो के शुरुआत में आपको बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को ध्यान फूर्वक्त देखना, अगर आप एलिजिबल होते हैं, तो आप वीडियो को कंटिन्यू करना, और अगर आप एलिजिबल नहीं होते हैं, कोई बात नहीं वीडियो को स्किप करके, कमेंट बॉक्स में अपने ब्रांच, अपने ट्रेड, अपने पास आउट येर को फ्रेशर है कि एक्स्पेरेंस, ये सारे चीज़े देखने को मिले, और सभी बच्चों के कमेंट मैं यहाँ पर पढ़ता हूँ, इसलिए वही वीडियो लाने की कोशिश करता हूँ, जो कि आपने मैंशन किया है कमेंट बॉक्स के अंदर, तो बात कर लेता है, अलिजिबलिटिक रेटियरे के बारवे, तो यहाँ पर आल इं यहाँ पर बात करते हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बार में, कि यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, तो अगर आपने डिपलोगा किया है, तो आप अपलाई कर सकते है, वही अगर आपने बीटे किया है, तो आप अपलाई कर सकते है, और ये वीडियो आटमेटिक निए उन लोगों तक पहुंच जाएगी जो कि एलिजिबल रहने वाल है यहाँ पे मैं आपको एक टार्गेट दे रहा हूँ बस आपको 500 प्लस लाइक करवा देने अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को दबा के शेर कर देना है तो शुरू करन है कि यहाँ पे अपको अप्लाइ कैसे करना है उस प्रॉसस के बारे में देखेए अप्लाइ प्रॉसस बड़ा सिंपल सा रहेगा जो जो स्टेफ में आपको वीडियो के अंदर बता रहा हूँ उनको आपको डिरेक्ली फॉलो करना है आप आराम से अपने मोबाल के तुरू अप्लाइ कर पाएंगे रही बात अप्लाइ लिंक का वो मैं आपको डिस्क्रप्शन में प्रोवाइड करवा रहा है डिस्क्रप्शन को ध्यान पुरुवक देखेगा वहां पर आपको एक मेल आईडी दिया होगा उस मेल आईडी पर आपको अपने सीवी को मेल करना है कैस को मिलेगा उसको download कीजिए उस पे अपनी profile को create कीजिए कहीं problem आती है profile create करने के अंदर directly आपने को whatsapp पे linkedin पे instagram पे message कर सकते है directly आप उससे connect हो सकते है उसका link भी मैं आपको description में दे रखा है और अगर आपने हमको linkedin पे follow नहीं किया जाके आपको 15 से इंजिनरिंग जॉब्स अबडेट देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो vacancy निकाले गी है ntbc g power की तरह से यहाँ पर vacancy देखने को मिलेगी basically ntbc है जो की g power के अंदर यहाँ पर वक कर रहा है इनका project चल रहा है उसी के लिए vacancy यहाँ पर निकाले गी है यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्होंने शुरू में ही mention कर रहा है कि immediate hiring आपका होने वाला है जिसमें इन्होंने यहाँ पर company का ब्योरा दे रहा है 325 मेगावाट का solar power project आपको देखने को मिलेगा उसी के लिए यहाँ पर vacancy देखने को मिलेगी इंजिनियर और senior engineer अगर आपने electrical या फिर उससे क्लेंट कोई भी branch में अगर आपने यहाँ पर diploma भी बीटे किया है अप apply कर सकते हैं इंजिनियर और senior engineer के पोशिशन के लिए तो engineer की पोशिशन के लिए जिन्होंने डिप्लोमा किया वो apply करिएगा और senior engineer की पोशिशन के लिए जिन्होंने यहाँ पर भी बीटे किया है वो apply करिएगा चार सल का degree है तो apply कर सकते हैं अगर आपने apprenticeship कर रखा है तो आप अपने resume या civic के अंदर जरूर से mention करिए कि आपके पास एक सल का यहाँ पर experience है तो इससे क्या होगा फरक पढ़ता है कि आपका selection chances maximum हो जाता है क्योंकि आपको जो कि industry का knowledge है वो आपको है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो ने mention कर रहा है बेसिकली इन्होंने यहाँ पर तीन साल का experience mention कर रहा है अगर आप fresher है तो भी apply करेगा salary आपका थोड़ा कम देखने को मिलेगा लेकिन यहाँ पर job आपकी लग सकते है क्योंकि जो solar का project रह यहाँ पर internship कर रहा है 100 Megawatt की यहाँ पर project पर अगर काम कर रहा है तो आप जरूर सप्लाइ करेगा solar वालों के लिए best opportunity आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर देख सकते है apply process के अगर बात करें तो यहाँ पर इन्होंने अपने mail ID दे रहा है आपको directly इस mail ID पर यहाँ पर आप telegram channel का link है आप उस पर click करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा telegram channel open हो जाएगा जैसा कि आप अभी screen पर देख पा रहे हैं तो आपके सामने ऐसा telegram channel open हो जाएगा तो आपको यहाँ पर करना क्या है टॉप पर आपको एक message दीखेगा pin message तो आपको इस pin message पर करना है click जैसे आप इस पर एक दो बार click करेंगे तो आपके सामने यह message आ जाएगा covering letter for fresher यह message आपके सामने देखने को मिलेगा तो आपको यहाँ पर करना क्या है इस पर long press करेंगे तो जैसे आप इस पर long press करेंगे तो आपके सामने top पर आपको एक message दीखेगा यहाँ पर इस पर आपको कर दे सबसे पहले तो यहाँ पे covering letter of freshers इसको आपको अठा देना है subject जो line रहेगी mail ID का mail का जो आप mail करते है तो आपको लिखना है regarding vacancy for the post of जो भी आपकी branch है like आपका trade है, electration है, feeder है, IT का जो भी trade आपको mention कर देना आपकी जो भी branch है उसको यहाँ पे आपको mention कर देना है उसके बाद आप थोड़ा scroll down करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे क्या करना है माई, इसके आगे आपको लिखना है diploma B, B, Teg अगर आपने IT के तो वो भी आप लिख सकते हैं जो भी आपका college है उसको आपके हाँ पे college का नाम डाल देना है, फिर आपने जबी भी किया है, जिस भी year के अंदर आपने pass out year है वो आपको यहाँ पे डाल देना है, लेक 12, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22 वो आपको डाल देना है फिर आपको क्या करना है, नीची नीच आएंगे थोड़ा सा, आपको यहाँ पे name को हटा के आपको अपना नाम लिख देना है, मोबाइल नमबर की जिएगे, आपको यहाँ पे हटा के आपके मोबाइल नमबर लिख देना है, फिर उसके बाद edit हो गया, उसको copy करने के करता है, तो आप उनकी वीडियो भी देख सकता है, तो मेर भई एक बड़ी अपॉर्चिनटी आपको देखने को मिलेगी, apply जरूर कर देना, 100% आपको reply आने के chances रहेंगे, तो आज के लिए बस इतना ही वीडियो को like करेगा, share करेगा ओ लोगों तक जिनको job की need and comment box में अप आपका pass out here कौन सा उसको बता देना, आप fresh air की experience से ये सारी चीजा mention जरूर कर देना, ताकि आने वाली next वीडियो आपको उसी से relevant देखने को मिले, all the very best, जैहिन